और चुनाव के लिए आज पहले चरण का मतदान होना है। केंद्र शासित प्रदेश के सात जिलों के 24 विधानसभा सीटों पर सुबह सात बजे से वोटिंग शुरू हो गई है। फर्स्ट फेज की आठ सीटें जम्मू डिवीजन और 16 सीटें कश्मीर घाटी में हैं। वहीं सबसे ज्यादा सात सीटें अनंतनाग और सबसे कम दो दो सीटें शोपियां और रामबन जिले की है। चुनाव आयोग के मुताबिक पहले फेज में 219 कैंडिडेट्स मैदान में हैं। इनमें नौ महिलाएं और बानवे निर्दलीय उम्मीदवार हैं। जम्मू कश्मीर की 90 विधानसभा सीटों पर 18 सितंबर, 25 सितंबर और 1 अक्टूबर को तीन फेज में वोटिंग होगी। नतीजे 8 अक्टूबर को घोषित किए जाएंगे। आयोग ने बताया है कि पहले चरण के लिए तेईस दशमलव दो सात लाख वोटर अपने मत का इस्तेमाल करेंगे, जिसमें ग्यारह लाख छिहत्तर हजार पुरुष मतदाता होंगे और ग्यारह लाख इक्यावन हजार महिला वोटर्स होंगे। पहले चरण के मतदान के लिए सुरक्षा बलों और एजेंसियों ने कड़ी सुरक्षा व्यवस्था की है। हम आपको सात जिलों की अलग-अलग, अ, अ, सात जिलों में हो रही विधानसभा चुनाव से जुड़ी चार अलग-अलग तस्वीरें दिखाने जा रहे हैं। इन तस्वीरों के जरिए आप देखेंगे कि किस तरह से, अ, जो, अ, चुनाव है वो हो रहे हैं। और ये चार तस्वीरें आपके सामने हैं, डोडा, पुलवामा, किश्तवाड़ और कुलगाम से ये तस्वीरें, जहां पर पहले चरण की 24 सीटों पर वोटिंग हो रही है और अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए ये लोग यहां पर पहुंचे हैं और सालों बाद यहां पर वोटिंग हो रही है, विधानसभा चुनाव हो रहे हैं और उसको लेकर हालांकि खासा उत्साह लोगों में देखा भी गया है। ऐसे में इन परिस्थितियों के बीच अब जब चुनाव हो रहे हैं तो बड़ी संख्या में लोग मतदान केंद्रों पर पहुंच रहे हैं, अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि एक सरकार जम्मू कश्मीर के लिए चुनी जाए और उस सरकार के तहत जम्मू कश्मीर का भविष्य सुधर पाए और साथ ही साथ विकास वहां पर हो पाए। ये तस्वीरें आपको अलग-अलग जगहों से दिखा रहे हैं, डोडा, पुलवामा, किश्तवाड़ और कुलगाम से। तो 24 विधानसभा क्षेत्रों में दो सौ उनतीस उम्मीदवार सुबह सात बजे से शाम छह बजे तक वोट डाले जाएंगे। यानी कि देखिए वोटिंग शुरू यहाँ पर हो चुकी है सुबह सात बजे से ही और शाम को छह बजे तक वोट यहाँ पर डाले जाएंगे। हालांकि लोग भी यहाँ पर पहुंच रहे हैं। सालों बाद जब चुनाव हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये भी एक चुनौती थी कि क्या, आ, ये जो चुनाव हो रहे हैं लोग इससे सहमत हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे, लोग, आ, यहाँ पर, आ, मतदान करने के लिए पहुंच पाएंगे या नहीं पहुंच पाएंगे। इन तमाम सवालों के बीच जो तस्वीरें हैं वो इन सवालों के अब जवाब बनती हुई नजर आ रही हैं और आप देख सकते हैं कि कितनी बड़ी संख्या में लोग यहाँ पर पहुंच रहे हैं। लंबी लंबी कतारें मतदान केंद्रों के बाहर नजर आ रही है, लोग वोट देने के लिए यहाँ पर पहुंचे हैं। दस साल बाद विधानसभा के चुनाव हो रहे हैं। सात जिलों के 24 विधानसभा सीटों पर मतदान फिलहाल जारी है। पहले चरण का मतदान आज होना है। आठ, अ, अक्टूबर को विधानसभा चुनाव के नतीजे भी सामने आएंगे। और वहीं मल्टीनेशनल।